प्यारे दोस्तों नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर आप सभी का यू अकेडमी के इस वीडियो में। और मैं आपका दोस्त अरुणदत्त कौशिक आज आपके साथ डिस्कस करूंगा इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स के इंटरव्यू में पूछे जाने वाले बहुत ही खास question what is regenerative braking के बारे में। Regenerative braking जानने से पहले मैं आप लोगों से गुजारिश करूंगा कि आप लोग पहले मेरे साथ dc motor को ज़रूर समझें, क्योंकि जब भी हम लोग बात करते हैं Regenerative Braking की तो हम लोग dc motor को नज़रअंदाज नहीं कर सकते हैं। ठीक है, तो एक dc motor हम लोग अपने सामने देख रहे हैं अभी। dc motor का वर्किंग प्रिंसिपल याद करने की कोशिश कीजिए। यस, जब भी आप किसी करंट कैरिंग कंडक्टर को एक मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं जो कि टाइम के साथ चेंज हो रहा है, या हम कहें कि मैग्नेटिक फील्ड और में एक रिलेटिव motion है, then कॉइल जो भी हमने रखी हुई है मैग्नेटिक फील्ड के अंदर, जैसा कि हम यहाँ इस वीडियो में देख रहे हैं कि हमारी कॉइल जो कि मैग्नेटिक फील्ड के अंदर रखी हुई है, इस तरह की कॉइल टाइम के साथ फ्लक्स कट कर रही है, तो हमारे कॉइल के टर्मिनल्स पे एक बैक ईएमएफ, मैं कहूँगा मोर टेक्निकली, जनरेट हो जाता है, प्रोड्यूस हो जाता है, और जिसको हम लोग फाइंड आउट करते हैं एक छोटे से फॉर्मूले and d phi by D T की हेल्प से। अब ये माइनस साइन का मीनिंग क्या है वो भी हम समझ लें। माइनस साइन का मीनिंग है कि ये जो बैक ईएमएफ जनरेट हुआ है या मैं कहूँ प्रोड्यूस हुआ है इस dc motor के कॉइल के टर्मिनल्स पे, एक्चुअली ये अपोज कर रहा है अपने, अ, फैक्टर का, जिसकी वजह से ये प्रोड्यूस हुआ है, जनरेट हुआ है, और इस लॉ को हम लोग बोलते हैं लेंज़ लॉ। अब एक बात समझ लीजिए कि अगर मैं ये कह रहा हूं कि a current carrying conductor, that means कि अभी इनिशियल स्टेज में आप कंडक्टर के अंदर करंट फ्लो कर रहे हैं और आप उसे एक मैग्नेटिक फील्ड में रख रहे हैं। जब ऐसा आप करेंगे तो आपका कंडक्टर एक फोर्स एक्सपीरियंस करेगा और उस फोर्स के वजह से ही आपकी कॉइल रोटेट कर रही है। ठीक है, अब हम क्या कर रहे हैं, सडनली हम इस motor के टर्मिनल से जो battery हमने कनेक्ट की हुई थी इनिशियली, उस battery को डिस्कनेक्ट कर देते हैं। डिस्कनेक्ट करेंगे तो क्या-क्या होगा सोचिए। देखिए, battery को अगर हम डिस्कनेक्ट कर दें, मान लिया मैंने इस battery को यहाँ से हटा दिया, तो भी battery हटने के बाद आपकी motor में तो कुछ चेंज नहीं हुआ ना। Motor का एन पोल अपनी जगह पर है, एस पोल अपनी जगह पर है, ब्रशेस अपनी जगह पर है, कॉइल भी रोटेट कर रही है, रोटेट करती रहेगी ड्यू टू इनर्शिया, कुछ भी चेंज नहीं होगा। छोटा सा चेंज जो होगा वो क्या होगा, अभी तक जो motor करंट ड्रॉ कर रही थी battery से, अब वो एक्चुअली में करंट वापस से देना स्टार्ट कर देगी। और इसकी वजह से जो कॉइल के टर्मिनल्स हैं उन पर एक बैक ईएमएफ प्रोड्यूस होगा। इस बैक ईएमएफ का यूज हम करेंगे Regenerative Braking में। तो दोस्तों अब इसको थोड़ा सा और डीप में समझ लेते हैं। जब भी आप किसी dc motor की सप्लाई को एक साथ कट कर देंगे, या मैं कहूँ, अ, motor जो हमारी रोटेट कर रही है, सडनली हमने उसको सप्लाई देना बंद कर दिया, तो क्या होगा, motor हमारी बंद नहीं होगी, motor हमारी कंटिन्यूसली रोटेट करती रहेगी। और इसकी कंटिन्यूस रोटेशन का रीज़न है इनर्शिया। वो इनर्शिया की वजह से नहीं रुकेगी, मोशन ऑफ इनर्शिया की वजह से वो रेगुलरली रोटेट करती रहेगी, जिसकी वजह से होगा क्या, जो आपका अभी तक करंट ड्रॉ हो रहा था battery से motor की तरफ, अभी आपकी जो motor है वो एग्जैक्टली एक सोर्स की तरह वर्क करने लगेगी। वो आपको बैक ईएमएफ प्रोड्यूस करेगी कॉइल के टर्मिनल पे। अगर हम motor को चाहते हैं कि वो क्विकली रुक जाए, उसका रोटेशन बंद हो जाए, तो हम लोग क्या करने वाले हैं, ऐसी motor के टर्मिनल्स के अक्रॉस एक लोड कनेक्ट कर देंगे। लोड रेजिस्टेंस के फॉर्म में हो सकता है, और इस लोड को कनेक्ट करने का रीज़न सिर्फ ये होगा कि ये लोड जो energy प्रोड्यूस हो रही है ना अभी हमारी बैक ईएमएफ के फॉर्म में, जो हमें ईएमएफ प्रोड्यूस हो रहा है टर्मिनल पे, जो करंट फ्लो हो रही है, वो करंट कंज्यूम होगी हमारे इस लोड के अंदर, जिससे जो हमारी energy है motor की वो धीरे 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 कम होती चली जाएगी और motor हमारी क्या हो जाएगी, क्विकली या मैं कहूँ बहुत जल्दी रोटेशन उसका ऑफ हो जाएगा, वो घूमना बंद कर देगी। और ये जो प्रोसेस आप कर रहे हो ना, motor को धीरे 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 बंद कर रहे हो या लोड लगाने से motor जल्दी से रुक जा रही है, this is called regenerative braking. तो Regenerative Braking को हम लोग कहाँ यूज़ करते होंगे? देखिए, Regenerative Braking का यूज़ बहुत जगह है, और आजकल जितने भी मॉडर्न कार आ रहे हैं, Electrical कार आ रहे हैं, या Electrical ट्रेन की मैं बात करूँ तो वहाँ पे आप लोग ट्रेन के कॉन्सेप्ट में आप लोग को Regenerative Braking हमेशा मिलेगी। Regenerative Braking आप पढ़ेंगे। बहुत सारी मॉडर्न कार जो अभी लॉन्च हो रही हैं वहाँ पे भी हम लोग को Regenerative Braking का जो, अ, अपना कॉन्सेप्ट है देखने को मिल जाएगा। तो Regenerative Braking कोई नया कॉन्सेप्ट नहीं है, बट हाँ इसको आजकल अडॉप्ट किया जा रहा है, ये एक नई बात है। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आज का जो हमारा क्वेश्चन था Regenerative Braking, इसका आंसर हमें मिल गया है और इस आंसर को हम अच्छे से समझ गए हैं। अगर अभी भी आपको कोई डाउट है तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ आप मुझे कमेंट करें। कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं कि आपका डाउट कहाँ किस पॉइंट पर है। मैं कोशिश करूंगा कि जल्दी से जल्दी आपके डाउट को क्लियर करूं, कोशिश करूंगा कि जल्दी से जल्दी आपके कमेंट का आंसर दूं। दोस्तों लास्ट में मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप प्लीज़ मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ इस चैनल पर हम इसी तरह की मज़ेदार वीडियोस, इसी तरह के मज़ेदार क्वेश्चंस को हमेशा लेके आता हूँ मैं आपके लिए, जो आपके इंटरव्यू में पूछे जाते हैं, आपके करियर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। वेदर आप स्टूडेंट हैं या फिर आप अपनी स्टडी ख़त्म करने के बाद जॉब के लिए जा रहे हैं, ये सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आप प्लीज़ मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। जल्दी मिलता हूँ आपसे एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए मुझे इजाज़त दें और अपना ख्याल रखें। नमस्कार।